हेलो स्टूडेंट, तो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं टेंथ चैप्टर, टेंथ क्लास के चैप्टर REPRODUCTION के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसमें आज अपन, अ, बताने वाले हैं कि REPRODUCTION होता क्या है। REPRODUCTION मेनली दो टाइप का होता है, सेक्सुअल REPRODUCTION और असेक्सुअल REPRODUCTION, और बहुत सारी मेथड्स भी हैं। ठीक है, उसके बाद में कैसे, कैसे, अ, REPRODUCTION से होने वाली प्रोजेनीज को अपन रोक सकते हैं, तो उसके लिए क्या-क्या मेथड अपन यूज़ करते हैं उसके बारे में अपन एक ओवरव्यू लेते हैं। जो क्वेश्चंस कुछ ऐसे हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं अपन क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चंस में सबसे पहले क्वेश्चन है, अ, what is the importance of DNA copy in REPRODUCTION। तो REPRODUCTION की डीएनए, REPRODUCTION में डीएनए कॉपिंग की सबसे ज़्यादा अपने को इंपॉर्टेंस क्यों है? तो सबसे पहले है कैरेक्टरिस्टिक और स्पीसीज, जो स्पीसीज का जो कैरेक्टर, कैरेक्टरिस्टिक है उसको बना के रखता है। ठीक है, उसके बाद में अगला है maintain of continuity of life, जो लाइफ की कंटिन्यूटी है वो बनाए रखता है। उसके बाद में अगला है वेरिएशंस इन ऑर्गेनिज्म, क्या होता है, डीएनए कॉपी से वेरिएशंस आते हैं। ठीक है, इसके बाद में अगला क्वेश्चन है specify the event which occur in the reproductive system of human in female. Female में क्या होता है जब ये इवेंट्स होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एग इज फर्टिलाइज्ड, अगर एग फर्टिलाइज हो जाएगा तो क्या होगा, सबसे पहले प्रेगनेंसी। ठीक है, उसके बाद में if egg is not fertilise, अगर फर्टिलाइज नहीं होगा तो क्या होगा, मेंस्ट्रुएशन। ठीक है, उसके बाद में अगला क्वेश्चन है mention the chances that take place in uterus in both of the above event. अब दोनों ही इवेंट में अपने को बताना है कि यूटेरस में क्या चेंजेस होंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं एग इज फर्टिलाइज्ड, अगर फर्टिलाइज हो गया तो क्या चेंजेस होंगे। तो फर्टिलाइज अगर हो जाता है तो एग की जो वॉल है, अ, जो you-, uterus की वॉल है वो क्या हो जाएगी, थिक हो जाएगी। ठीक है, और स्पॉन्जी हो जाएगी, और क्या करेगी, अपने आप को, अ, रेडी करेगी किसके लिए, अ, जो, अ, फीटस तैयार होके आएगा, जो जाइगोट बन के आएगा, उसको बियर करने के लिए अपने आप को तैयार करेगी। ठीक है, उसके बाद में अगला, जब एग नहीं होगा फर्टिलाइज तब क्या होगा, तब जो यूटेरस की वॉल होगी वो थिक हुई, हुई होगी और स्पॉन्जी हुई होगी, तो वो क्या होगी, डीजनरेट होने लगेगी, और डीजनरेट होके क्या करेगी, ब्लड के साथ बाहर आ जाएगी। ठीक है, तो उसे अपन क्या बोलते हैं, मेंस्ट्रुएशन बोलते हैं। ठीक है, इसके बाद में अगला question, How does the creation of variation, variation का, अ, हमारे सर्वाइवल में क्या रोल है, ठीक है। तो सर्वाइवल में क्या रोल होता है वेरिएशन का, तो वेरिएशन, वेरिएशन जो होते हैं increase the probability of chances in survival, जो सर्वाइवल का चांसेस, चांसेस अपने, अ, बढ़ाते हैं, ठीक है। जो वेरिएशंस होते हैं वो अपने सर्वाइवल के चांसेस बढ़ाते हैं, ठीक है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन देखो, व्हाट इज प्लेसेंटा, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है, ठीक है। Write any function of placenta, ठीक है, प्लेसेंटा के फंक्शन, और ये भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्लेसेंटा क्या होता है, placenta a disc shape organ, सबसे, अ, अच्छा है, इसका जो आंसर है वो अपने हिसाब से दिया जाए, ठीक है। तो सबसे पहले क्या बोलेंगे अपन, डिस्क शेप ऑर्गन होता है, ठीक है। स्पेशली काम क्या करता है, नरिशमेंट प्रोवाइड कराता है और मेंटेनिंग द फीटस, ठीक है, फीटस को मेंटेन करके रखता है, ठीक है। इसके बाद में इसके फंक्शन क्या होते हैं, provide large surface area for glucose and oxygen to pass the mother from the embryo. देखो अपन ने पढ़ा है कि जो, अ, फीटस होता है, जो एम्ब्रियो होता है, वो मदर से नरिशमेंट प्रोवाइड कराता है, तो वो प्लेसेंटा के थ्रू ही सारे, अ, जो ग्लूकोज, जो ग्लूकोज मटेरियल जितने भी इंपॉर्टेंट होते हैं वो सारे कहाँ से लेता है, प्लेसेंटा से लेता है, ठीक है। उसके बाद में रिमूवल ऑफ वेस्ट, ठीक है, जो वेस्ट जो फीटस निकालता है वो डिसॉल्व हो जाता है प्लेसेंटा में, ठीक है, जिसको बाद में रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है व्हाट हैपेंड व्हेन, क्या होगा जब on maturation of sporangia burst, जो स्पोरेंजिया होगी वो मैच्योर होके बर्स्ट हो जाएगी तो क्या होगा, मैच्योरेंजिया, स्पोरेंजिया जो है उसमें गैमेट्स होते हैं, अगर वो बर्स्ट हो जाएगी तो क्या होगा, नए नए स्पोरेंजिया क्या हो जाएँगे, बन जाएँगे, ठीक है। इसके बाद में अगला, a mature sporangia filament attain considerable length. When sporangia attain considerable length is break into smaller fragment and each fragment grow into a new plant. जो हर एक जो फिलामेंट होगा वो क्या करेगा, अलग-अलग प्लांट में डेवलप हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन देखो, how does the following plant reproduce, कुछ प्लांट है वो कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं इनके बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले पोटैटो, पोटैटो कैसे करता है, ट्यूबर की फॉर्म में, ठीक है। उसके बाद में स्वीट पोटैटो, स्वीट पोटैटो किसके फॉर्म में करता है, रूट के फॉर्म में, ठीक है। और जिंजर, जिंजर किससे करता है, राइजोम के फॉर्म में, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन State the brief in function of following female reproductive system. ठीक है, तो रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के कुछ, अ, सिस्टम है, इनके बारे में इनके फंक्शन बताने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले है ओवरी। ओवरी क्या काम करती है? ओवा का प्रोडक्शन करती है और फीमेल सेक्स हार्मोन को प्रोड्यूस करती है या रिलीज करती है। ठीक है, इसके बाद में फेलोपियन ट्यूब। फेलोपियन ट्यूब क्या करती है? फेलोपियन ट्यूब जो होती है यहाँ पे क्या होता है? फर्टिलाइजेशन होता है। ठीक है, इसके बाद में transfer of female gamete from the ovary, ovary से फीमेल गैमेट को ट्रांसफर करती है। ठीक है, इसके बाद में यूटेरस। यूटेरस क्या काम करता है? इम्प्लांटेशन ऑफ जाइगोट। जो जाइगोट बनता है उसका क्या होता है वहां पे यूटेरस में इम्प्लांटेशन होता है। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे पूरा फीटस का डेवलपमेंट होता है। ठीक है, इसके बाद में अगला question, mention the method use for regulation of child birth. Child birth के लिए अपने को क्या-क्या, अ, रेगुलेशन करनी चाहिए उसके बारे में क्वेश्चन जरूर आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं मेथड्स की। तो इसमें कुछ मेथड्स दिए हुए हैं, बैरियर मेथड्स, केमिकल मेथड और सर्जिकल मेथड्स। तो बैरियर मेथड्स में मेनली क्या इंक्लूड होते हैं? कॉन्डोम्स, डायफ्राम्स, सर्वाइकल कैप और आईयूसीडी लाइक कॉपर्टीज वगैरह। ठीक है, उसके बाद में केमिकल मेथड्स। केमिकल मेथड्स में मेनली क्या होते हैं, जो पिल्स वगैरह वुमेन्स यूज करती है वो यूज होते हैं, जैसे कि ओरल पिल और वेजाइनल पिल। ठीक है, इसके बाद में सर्जिकल मेथड। सर्जिकल मेथड में मेनली दो होते हैं, वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी। जैसे कि वैसेक्टोमी, तो वैसक मतलब वास डिफरेंस को कट करना और ट्यूबेक्टोमी मतलब ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब को कट करना। ठीक है, इसके बाद में अगला question, describe the role of prostate gland, seminal vesicle and testis. तो इनका रोल अपने को बनाने हैं। तो प्रोस्टेट ग्लैंड क्या करता है? प्रोस्टेट ग्लैंड और सेमाइनल वेसाइकल जो है वो न्यूट्रिश-, न्यूट्रिशन ऑफ स्पर्म प्रोवाइड करता है। क्या करता है? न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है ताकि वो इजीली ट्रांसफर हो सके। ठीक है, उसके बाद में टेस्टिस। टेस्टिस क्या होता है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज करता है जो बॉयज के प्रोब-, अ, प्यूबर्टी में जो कैरेक्टर्स होते हैं बॉयज के, जैसे कि, अ, अ, बियर्ड आना और, अ, मसल्स ग्रोथ करना, ये सब कौन कराता है? टेस्टोस्टेरोन कराता है। ठीक है, उसके बाद में question number 9, how can be pregnancy be prevented by surgically. जो सर्जिकली मेथड्स आपको बताया था, वैसेक्टोमी और ट्यूबक्टोमी। वैसेक्टोमी मतलब वास डिफरेंस को कट करके दोनों, दोनों कट को बाइंड कर देना, ठीक है। उसके बाद में ट्यूबक्टोमी, ट्यूबक्टोमी में फीमेल में होता है, ठीक है। इसमें भी फेलोपियन ट्यूब को कट करके बाइंड कर देते हैं जिससे कि ओवम पास नहीं हो स-, हो सकता, इसलिए, ठीक है। अगला question, explain the various part of flower. Flower के वेरियस पार्ट के बारे में एक्सप्लेनेशन करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले कैलेक्स आता है जो आउटर मोस्ट वॉल होता है फ्लावर का, जो प्रोटेक्ट करता है बर्ड कंडीशन में, ठीक है। उसके बाद में कोरोला होता है। कोरोला क्या होता है? कलर्ड पार्ट होता है जो क्या करता है, अट्रैक्ट करता है एनिमल्स और पोलिनेटर को, ठीक है। इसके बाद में एंड्रोसियम होता है। एंड्रोसियम क्या होता है? मेल पार्ट होता है फ्लावर का, किस किस से बना होता है? फिलामेंट, कनेक्टिव और एंथरलोब से बना होता है, ठीक है। इसके बाद में गाइनोशियम होता है। गाइनोशियम फीमेल पार्ट होता है, मैं मेनली ये किससे का कंसिस्ट होता है? ओवरी, स्टाइल और स्टिग्मा से कंसिस्ट होता है, ठीक है। इसके बाद में अगला question, what do you mean by cross pollination. Cross pollination क्या होता है और कौन से फैक्टर की वजह से ये होता है, ठीक है। तो क्रॉस पोलिनेशन मेनली क्या होता है, एक प्रोसेस होती है जिसमें transfer of pollen grain from one anther to one flower of stigma from different plant of stigma. तो क्रॉस पोलिनेशन में एक फ्लावर के जो एंथर होते हैं वो दूसरे प्लांट के फ्लावर के स्टिग्मा पे जाके अटैच होते हैं, तो इसे ही क्या बोलते हैं अपन, क्रॉस पोलिनेशन बोलते हैं, ठीक है। तो इसके लिए कुछ फैक्टर्स जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं उसके बारे में बताते हैं। तो विंड, वाटर और इंसेक्ट, ठीक है, ये क्या करते हैं, पोलिनेटर का काम करते हैं, ठीक है। इसके बाद में question number 12, explain budding in hydra with diagram. जो हाइड्रा में जो बडिंग होती है उसको डायग्राम के थ्रू बताना है। तो देखो, एक अपना पेरेंट हाइड्रा होता है, ठीक है, इसमें बर्ड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, फीमेल में बर्ड का फॉर्मेशन होता है और न्यू हाइड्रा में ये क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है और न्यू हाइड्रा बन जाता है, ठीक है, बडिंग इन हाइड्रा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्लेनेरिया। प्लेनेरिया में रीजनरेशन को बताना है, ठीक है। तो एक पेरेंटल प्लेनेरिया होता है जिसमें कट लग जाने पर ये तीन अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ठीक है, और तीनों पार्ट रीजनरेशन करके क्या बनाते हैं, नए-नए प्लेनेरिया का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है, यही रीजनरेशन होता है, ठीक है। इसके बाद में अगला, हाँ, fertilization in flowering plant. Flowering plant में क्या बताना है? फर्टिलाइजेशन बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले fertilization process with the female gamete, male gamete और फीमेल गेमेट का फ्यूज होना ही क्या है? फर्टिलाइजेशन है, ठीक है। उसके बाद में after reaching the stigma pollen grain develop a pollen tube. क्या होता है? सबसे पहले स्टिग्मा पे पहुंचते ही क्या होता है? पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ये स्टिग्मा पे पहुंचते सबसे पहले क्या होगा? पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन होगा और पोलन ट्यूब से क्या होगा? दो पोलन न्यूक्लियाई, दो पोलन ग्रेन क्या कहाँ आएंगे? ओवरी में आएंगे, ठीक है, ठीक है। इसके बाद में क्या होगा? Male gamete fuse with egg, male gamete जो होगा वो एग के साथ फ्यूज होगा और अदर जो गेमेट होगा वो वेजिटेटिव न्यूक्लियस के साथ फ्यूज होगा, ठीक है। तो इसी को अपन क्या बोलते हैं? डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? डबल फर्टिलाइजेशन ये, ठीक है। इसके बाद में the fusion of one man, one, one male gamete with the two polar nuclei form endosperm is called triple fusion. तो आपने देखा होगा वेजिटेटिव न्यूक्लियस जो होता है, वेजिटेटिव न्यूक्लियस में दो न्यूक्लियस होते हैं, ठीक है, और एक न्यूक्लियस मेल का आएगा तो कितने न्यूक्लियस हो जाएंगे? तीन न्यूक्लियस हो जाएंगे, ठीक है। तो इसे अपन क्या बोलते हैं? ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं, ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। तो ये अपना ओवरव्यू है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनका, ठीक है। उसके बाद में आज के लिए बस इतना ही, बाकी अगले क्वेश्चन लेके आएंगे। Thank you.